So welcome students, welcome to Gyan Wisdom. This is our second class on this chapter. First class में हम लोगों ने देख लिया था ह्यूमन आइज़ के बारे में। उसके बाद में ह्यूमन आई में क्या क्या जो बुक के हिसाब से जितना भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सब हमने देखा था, ठीक है। उसके बाद how can we see object, एक चीज़ को हम कैसे देख सकते हैं, किसी वस्तु को कैसे देखा जाता है, वो हमने देख लिया था, ठीक है। आज के क्लास में हम करने वाले हैं पावर ऑफ एकोमोडेशन और इसके आगे का जो टर्म्स है वो सारे, ठीक है, जिसमें आपका defects of vision ये सब आता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टूडेंट्स एक और बात बता दूं, आप ये भी ज़रूर पढ़ना, ठीक है, आप ये खुद से पढ़ना क्योंकि ये भी आपका एग्जाम में आ जाता है। जैसे कि ये एक बार आ चुका है, हमारे पास दो आइज़ क्यों है, एक आई क्यों नहीं है, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन बनता है, तो आप ये सब भी ज़रूर देखना, ठीक है। जस्ट एक बार रीड कर रखना कि हाँ क्वेश्चन इससे भी बनता है। चलिए सो नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं power of accommodation of eyes. इसे हम हिंदी में कहते हैं समंजन की क्षमता। The eye lens is composed of fibrous jelly like materials. हमारे जो आंख है, ठीक है, जो आंख का जो लेंस है वो किस चीज़ से बना हुआ है, वो बना हुआ है एक तरह से रेसेदार, फाइब्रस मतलब क्या हुआ रेसेदार, और जेली लाइक, जेली जैसा कोई मटेरियल है उससे बना हुआ है, ठीक है। Its curvature can be modified, इसके कर्वेचर को हम मॉडिफाई कर सकते हैं to some extent by the ciliary muscles. और सिलियरी मसल्स के द्वारा क्या हो सकता है, इसे हम थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हैं। सिलियरी मसल्स को हम हिंदी में कहते हैं पचमाभी, ठीक है, पचमाभी मसल्स जो भी हो, पेशियाँ, ठीक है। The change in the curvature of eye lens can change the focal length. अगर हम अपने आंख के जो आई लेंस का जो कर्वेचर है उसे अगर हम बदल दें तो हमारा जो फोकल लेंथ है वो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो सकता है। When muscles are relaxed, जब मसल रिलैक्स्ड होते हैं, रिलैक्स का मतलब क्या होता है, शिथिल, तो लेंस कैसा होता है, लेंस थिन होता है, ठीक है, लेंस क्या होता है, थिन होता है एंड मतलब पतला होता है। Thus its focal length increases, और इसलिए क्या होता है, इसका फोकल लेंथ क्या होता है, बढ़ जाता है। तो हमसे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि आंख का फोकल लेंथ कब बढ़ जाता है, तो हम बताएंगे जब उसका लेंस क्या होता है, पतला होता है। This enables us to see the objects clearly, और ये हमें दूर के चीज़ों को देखने में हेल्प करता है, मदद करता है, ठीक है, क्लियरली हम पूरा सही तरह से देख सकते हैं। When you are looking at objects closer to eye, जब आप किसी चीज़ को आंख के बहुत ही नज़दीक लाकर देखते हो, the ciliary muscles contract, तो उस समय क्या होता है, जो हमारा जो सिलियरी मसल्स है वो क्या होता है, वो सिकुड़ जाता है। This increases the curvature of eye lens, और ये क्या करता है, आई लेंस के कर्वेचर को बढ़ा देता है। जैसे यहाँ पर घटा रहा था, यहाँ पर क्या होता है, बढ़ा देता है, सॉरी यहाँ पर फोकल लेंथ को बढ़ा रहा था, ठीक है, और यहाँ पर कर्वेचर को बढ़ा देता है, ठीक है, सेंटर कर्वेचर को बढ़ा देता है। So the eye lens becomes thicker, इस समय क्या होता है, जो आई लेंस है वो क्या होता है, मोटा हो जाता है, थिकर हो जाता है। कॉन्सिक्वेंटली the focal length, और उस समय क्या होता है, फोकल लेंथ डिक्रीज होता है। जैसे यहाँ पर फोकल लेंथ क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था, यहाँ पर क्या हो रहा है, फोकल लेंथ डिक्रीज हो रहा है। This enables us to see the objects clearly, और इससे क्या होता है, हम नियर बाई ऑब्जेक्ट्स को क्लियरली देख सकते हैं। ऊपर वाले में क्या बताया था, दूर के चीज़ों को हम क्लियरली कैसे देख सकते हैं उसके बारे में, और यहाँ पर क्या बताया गया है कि पास की चीज़ों को हम क्लियरली कब देख सकते हैं। ये एक आई जो है खुद से करता है, ठीक है, इसके लिए हमें कुछ बताना नहीं होता उसे, वो खुद ही कर लेता है। इसी को हम क्या कहते हैं, power of accommodation of eye. तो इसको हम इतना बड़ा तो डेफिनेशन एग्जाम में नहीं लिखेंगे, हम शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, the ability of eye to adjust its focal length is called एकोमोडेशन या फिर power of accommodation. सो आँख की वह क्षमता जिससे वो अपनी फोकस की दूरी को एडजस्ट कर लेती है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम एकोमोडेशन कहते हैं, हिंदी में इसे हम समंजन कहते हैं, ठीक है। However the focal length of eye lens can not be decreased below a certain minimum limit. आँख का जो फोकल लेंथ है उसे हम एक लिमिट से नीचे और नहीं घटा सकते हैं, उतना ही रहेगा, कम से कम उतना रहेगा। मतलब उससे अगर आप नज़दीक लाकर अगर करते हो, उससे भी कम अगर फोकल लेंथ जैसे ही घटाओगे तो चीज़ें आपको दिखना बंद हो जाएगा या फिर ब्लर होने लगेगा, ठीक है। Try to read the printed pages holding very close to your eyes. आप क्या करो, आपका जो बुक है उसको बहुत ही आँख के बहुत ही क्लोज ले जाओ, लाइक 5 सेंटीमीटर नियर बाई ले जाओ, ठीक है, या 2-3 सेंटीमीटर नियर बाई ले जाओ, तो आपको क्या दिखेगा, you may see the object being blurred. आपको वो जो चीज़ है वो ब्लर होकर दिखाई देगा, ठीक है। जिस तरह से अभी आपको ये बुक दिखाई दे रहा होगा, ब्लर मैं कर देता हूँ, तो उसी तरह से आपको उस समय ब्लर दिखाई देगा, ठीक है। आप एक बार ट्राई जरूर करना। To see the object comfortably and distinctly, to see the object comfortably and distinctly you must hold it about 25 centimetre from your eyes. अगर आपको क्लियरली देखना है, अगर आपका आई बिल्कुल सही है, तो कम से कम 25 सेंटीमीटर का आपको दूरी पर रखकर किसी चीज़ को पढ़ना है। अगर क्लियरली दिखाई दे रहा है that means your eyes are fine. The minimum distance, जो मिनिमम डिस्टेंस है at which objects can be seen very distinctly without strains is called least distance और लीस्ट विजन। तो वो आंख की वो दूरी जहां से आप किसी भी कम से कम न्यूनतम दूरी जहां से आप किसी चीज़ को बहुत ही क्लियरली देख सकते हो बिना कोई स्ट्रेन किए हुए, बिना कोई अपने आंख पर दबाव प्रेशर डाले हुए, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं लीस्ट डिस्टेंस ऑफ विजन कहते हैं। और इसी का दूसरा नाम क्या है, नियर पॉइंट ऑफ आई। इसे हम क्या कहते हैं, नियर पॉइंट ऑफ आई भी कहते हैं, ठीक है। हिंदी में इसे हम निकट बिंदु कहते हैं। For a young adult with normal vision the near point is about 25 centimetre. तो एक अगर आपका आंख पूरा सही है, आप अगर यंग हो, तो उस समय आपका आंख का जो नियर पॉइंट है वो कितना रहेगा, 25 रहेगा। The farthest point up to which I can see object clearly, दूर से दूर का दूरी जहां तक आपका आंख क्लियर अच्छी तरह से देख सकता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं फार पॉइंट, फार पॉइंट कहते हैं, ठीक है। And it is infinity for a normal eye. तो यहाँ पर इसे ये क्या होता है, इन्फिनिटी, अनंत तक है, आप जहाँ तक मन है वहाँ तक आप देख सकते हो, ठीक है। फार पॉइंट को हम हिंदी में कहते हैं दूर बिंदु, ठीक है। सो यहाँ तक आपको एक क्वेश्चन बन जाता है। क्वेश्चन क्या बन जाता है, what is near point, ठीक है, what is far point. Near point अगर आपको डिफाइन करने के लिए दिया जाए तो आप बताना क्या होता है, कितना होता है, वो 25 सेंटीमीटर है, ठीक है। फार पॉइंट डिफाइन करने के लिए तो डिफाइन करना, और कितना होता है पूछे तो अनंत होता है, ठीक है। हिंदी में अनंत, इंग्लिश में आप लिख सकते हो इन्फिनिटी। और यहाँ पर समय आ गया है, लास्ट क्लास में हमने जो क्वेश्चन पूछा था उसका जो आंसर बताएगा उनका नाम लेने का, तो उनका नाम है रवि प्रकाश। I guess कि ये मेरा स्टूडेंट था क्लास 10 वाला, अभी भी है। So I am very happy that still he is watching class 10th science videos. और कुछ लोगों ने और भी दिए हैं कमेंट, बट सिर्फ हाय thank you यही सब दिए हैं, thanks, next part कब आएगा, बट जो क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए वो नहीं बताया। सो नेक्स्ट टाइम से ट्राई करना कि जो क्वेश्चन दिया उसका आंसर बताओ, इससे फ़ायदा आप ही का है। एक तो ये भी पता चला था कि हाँ आप पूरा बढ़िया से देखे हो वीडियो को, समझे हो, और दूसरा है कि एंगेजमेंट बना रहता है हम लोगों का। ओके, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। You may note here normal eye can see objects clearly that are between 25 centimetre and infinity. तो अगर आपके आंख से 25 सेंटीमीटर दूरी से लेकर अनंत दूरी तक अगर रहे कोई भी सामान तो आपको क्लियरली दिखाई देता है, ठीक है। Sometimes the crystalline lens of the people of at old age becomes milky. कभी कभी क्या होता है जब लोग बूढ़े हो जाते हैं तो उनका जो क्रिस्टलाइन लेंस है, जिसे हम क्रिस्टेलिया लेंस कहते हैं, वो थोड़ा सा मिल्की मतलब दूध दूध टाइप का हो जाता है, आपको दिख सकता है, ठीक है। जो बूढ़ा लोगों का आंख होता है वो आप देख सकते हो। This causes partial और कंप्लीट लॉस ऑफ विजन। और इससे क्या होता है, इसे इस कंडीशन को हम कहते हैं कैटरेक्ट, ठीक है। कैटरेक्ट मीन्स मोतियाबिंद कहते हैं, इसे हम मोतियाबिंद कहते हैं। और इससे क्या होता है, ये पार्शियल लॉस ऑफ विजन होता है, कभी कभी तो ये पूरा ही लॉस हो जाता है, ठीक है, कंप्लीट लॉस हो जाता है। It is possible to restore the vision through surgery, through cataract surgery. आप अगर चाहो तो कैटरेक्ट सर्जरी के द्वारा, ठीक है, इसका आप सर्जरी करवाकर ठीक कर सकते हो। चलो ठीक है स्टूडेंट्स, एक छोटा सा बात मैं यहाँ पर ये भी देता हूँ क्योंकि आजकल ये भी एग्जाम में आ ही रहा है। देखो, why do we have two eyes, दो आँख क्यों है हमारे पास विजन के लिए, एक क्यों नहीं है? So there are several advantage of having two eyes, बहुत सारे एडवांटेज है। जो मेन एडवांटेज है क्या है, it gives wider range, ये वाइडर रेंज व्यू देता है। Human being has horizontal view of 150 degree with one eye. एक आंख से अगर हम देखें तो 150 डिग्री देख सकते हैं, जबकि वही अगर दो आंख से देखें तो 180 डिग्री देख सकते हैं। तो इससे क्या होता है, हम 180 डिग्री पूरा अपने आसपास इस साइड से लेकर राइट से लेकर लेफ्ट तक पूरा आप देख सकते हो 180 डिग्री, ठीक है। The ability to detect the faint objects of course enhance with two detectors instead one. किसी भी छोटे से छोटे ऑब्जेक्ट को भी आप देखने के लिए कम से कम लाइट का भी कोई अगर ऑब्जेक्ट है तो अगर आप एक आंख से देखोगे तो उतना अच्छा दिखाई नहीं देगा, जबकि अगर दो आंख से देखो, ठीक है, कम लाइट में भी तो आपको बहुत ही आराम से दिखाई दे देता है, ठीक है। सो ये है मेन। इसके अलावा आपको यहाँ पर और दिया गया, आप इसको बढ़िया से पढ़ो। अभी मैं आगे की जो पार्ट है वो मैं कंप्लीट करता हूँ। ओके स्टूडेंट्स, तो हमारे पास नेक्स्ट पार्ट है defects of vision. यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। वीडियो को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने मेट्स के साथ में, और वीडियो को लाइक और नीचे कमेंट जरूर करना कि कैसा लग रहा है क्लास, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा आपको 10 का मैथ्स का बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हो, ठीक है। और इंग्लिश ग्रामर का भी कुछ कुछ पोर्शन है, जैसे कि वॉइस और टेंस का एक दो क्लास है, वॉइस का वॉइस पूरा ही कंप्लीट हो गया तो आप वो भी देख सकते हो। चलिए, sometime the eye may gradually lose its power of accommodation in such conditions. ऐसे कंडीशंस में क्या होता है, जब आँख पे जब ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए तो क्या होता है, आँख जो अपना power of accommodation भी लॉस कर सकता है। The person can not see distinctly and comfortably. उस समय क्या होता है, लोग कुछ कुछ पास की चीज़ों को नहीं देख पाते, कुछ दूर की चीज़ों को नहीं देख पाते हैं, ठीक है। The vision becomes blurred, आँख क्या होता है, ब्लर हो जाता है to the refractive defect of eye. So यहाँ पर there are main तीन तरीका, यहाँ पर तीन वे है, तीन चीज़ हो सकता है, तीन ही बातें हो सकती है। क्या हो सकता है, या तो myopia हो सकता है, ठीक है, या फिर hypermetropia हो सकता है, या फिर presbyopia हो सकता है। तीन चीज़ आपके साथ हो सकता है। अगर defects of vision हुआ तो तीन बात हो सकता है। क्या, myopia जिसे हम नियर साइटेडनेस भी कहते हैं, ठीक है, इसे हम हिंदी में निकट दृष्टिता या फिर निकट दृष्टि दोष जिसे हम कहते हैं। hypermetropia मतलब दूर दृष्टि दोष जिसे हम कहते हैं, ठीक है, दूर दृष्टिता। और presbyopia इसे हम जरा दूर दृष्टि कहते हैं, दृष्टिता कहते हैं। तो ये हम बाद में देखेंगे। चलिए अब देख लेते हैं ये कैसे होता है। अगर हम बात करें myopia की, so myopia is also known as near sightedness. इसका दूसरा नाम क्या है, नियर साइटेडनेस है। ये सब क्वेश्चन आपका शॉर्ट क्वेश्चन में बन सकता है। A person with myopia can see near by objects clearly. एक आदमी जिसे myopia है वो नियर बाय ऑब्जेक्ट जो पास की चीजें हैं उनको तो वो बहुत ही आराम से देख सकता है, ठीक है, but can not see distant object, मगर दूर के चीजों को नहीं देख सकता है। A person with defect, this defect has far point nearer than infinity. इनका जो फार पॉइंट जो होता है वो क्या होता है, वो इन्फिनिटी से पहले ही खत्म होता है। तो ये भी आपका शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन बहुत सारा बन सकता है, ठीक है। नॉर्मली नॉर्मल आई का क्या होता है, इन्फिनिटी तक होता है फार पॉइंट, बट जिसको myopia है उसका जो फार पॉइंट होगा वो इन्फिनिटी से पहले ही खत्म हो जाता है, मतलब वो ज़्यादा दूर की चीज़ों को तो नहीं देख पाएंगे, ठीक है। So such a person may see clearly up to a distance of few metres, कुछ दूर तक तो वो देख सकता है। In myopic eyes object image of distant object is formed in front of retina. ऐसे आईज में क्या होता है, जो इमेज जो बनता है वो रेटिना में बनता है and not at the retina itself. ये रेटिना के सामने बनता है बट रेटिना पे नहीं बनता है। जनरली हमारा जो इमेज है वो कहाँ बनना चाहिए, वो बनना चाहिए था यहाँ पर, रेटिना पे बनना चाहिए, ठीक है। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा शायद, यहाँ पर बनना चाहिए, बट यहाँ पर बनता नहीं है। बन कहाँ पे जाता है, यहाँ पे बन जाता है, ठीक है, उससे आगे बन गया, ठीक है। सो ये क्यों हो सकता है, यहाँ पर दो रीजन हो सकता है। पहला, excessive curvature of the eye lens, आंख का जो लेंस है उसका कर्वेचर बहुत ज़्यादा चला गया होगा, या फिर दूसरा elongation of eye ball, eye ball का छोटा हो जाना, ठीक है, आई बॉल का छोटा हो जाना। So this defect can be corrected by using concave lens. यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि myopia को किस लेंस से ठीक किया जाता है, तो myopia को हम कॉनकेव लेंस से ठीक करते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर दो टर्म आने वाला है, एक है myopia, एक है hypermetropia, और एक है कॉनकेव और एक है कॉन्वेक्स। तो यहाँ पर आप एक छोटा सा ट्रिक यूज कर सकते हो इसको याद रखने के लिए, ठीक है। देखो myopia जो है एम से स्टार्ट होता है और इसका जो है क्या है, कॉनकेव है, कॉनकेव, तो कॉनकेव का हम सी ले लेते हैं, ठीक है। कॉनकेव का सी और कॉन्वेक्स में वी आता है तो उसे हम यहाँ पर वी रखते हैं, ठीक है। myopia किससे ठीक हो रहा है, कॉनकेव से ठीक हो रहा है। hypermetropia किससे ठीक होगा, hypermetropia हमारा जो है वो ठीक होगा वी से, ठीक है, मतलब कॉन्वेक्स से, ठीक है। अब आप इसको कैसे याद रख सकते हो, देखो आप याद रख लो कोई एक पेयर, आप CM याद रख लो, जब आप CM याद रखोगे तो हो जाएगा, ठीक है। CM याद रखो, VH याद रखने का जरूरत नहीं है, ठीक है। और VH अगर याद रखते हो तो CM याद रखना, CM जल्दी याद रह जाएगा। तो CM से आप याद रखो कि जो कॉन्केव है, कॉन्केव याद रखना, कॉन्केव का C का मैं बात कर रहा हूँ, कॉन्केव का मैं इस C का बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये myopia M से, CM से, ठीक है। तो मतलब myopia जो है कॉन्केव से ठीक हो रहा है, और कॉन्वेक्स जहां पर आ रहा है, वेक्स जहां पे आ रहा है, वहां पर क्या है, वहां पर H मतलब hypermetropia से ठीक होगा, ठीक है। सो इस ट्रिक से आप याद रख सकते हो, छोटा सा है। This is illustrated in the figure. यहाँ पर जो फिगर दिया गया यहीं पर दिखाया गया, ठीक है, किस तरह से हम कॉन्केव का लेंस का यूज़ करके फिर से जो आंख का जो पावर जो था, जो लेंस का जो फोकल लेंथ था, वो हम फिर से फिक्स कर सकते हैं। देखो यहाँ पर पहले नॉर्मली ऐसा होना चाहिए था, बट ड्यू टू myopia ऐसा हो गया है, ठीक है। उसका यहीं पे गिर रहा है फोकस जो है, इमेज यहीं पे बन रहा था। तो जैसे ही हमने यहाँ पर लेंस लगाया, फिर से क्या हुआ, इमेज यहाँ पर बनना शुरू हो गया, ठीक है। तो आप ये डायग्राम को भी याद कर लेना, क्योंकि आपके एग्जाम में डायग्राम भी पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है hypermetropia. hypermetropia में क्या है, this is known as also far sightedness, इसे हम दूर दृष्टि भी कहते हैं या दूरदृष्टिता भी कहते हैं। A person with hypermetropic eye क्या होता है, can see distance objects clearly, दूर की चीज़ों को बहुत ही आराम से देख सकता है, मगर वो पास की चीज़ों को नहीं देख सकता है। पहले वाले में क्या था, वो पास की चीज़ों को दिख रहा था, दूर को नहीं देख पा रहा था। यहाँ पर दूर को देख पा रहा है, पास को नहीं देख पा रहा है। The near point of such eyes of a person is farther away from 25 centimetre. हमारे लिए नियर पॉइंट क्या था, 25 सेंटीमीटर था नॉर्मल आइज के लिए, बट हाइपरमेट्रोपिक आई के लिए क्या है, जो नियर पॉइंट है वो 25 सेंटीमीटर से भी दूर चला जाता है। Such person has to keep reading material beyond, much beyond 25 centimetre from the eye for comfortable reading. ऐसे लोगों को किसी चीज़ को क्लियरली पढ़ने के लिए कोई भी बुक हो या जो भी हो, उसे 25 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा दूर रखना पड़ता है, तब जाके वो क्लियरली पढ़ पाते हैं। This is because the light rays form from a close by object are focused at the point behind the retina as shown in the figure. आप यहाँ पर देख सकते हो, नॉर्मली जो है यहाँ पर होना चाहिए था, बट हो क्या जाता है, जो
रेटिना के पीछे बन जाता है, बिहाइंड।
गया, तो इस केस में यह ऐसा होने लगता है। सो ये रीजन, इसका रीजन क्या हो सकता है, पहला हो सकता है focal length of the eye is too long, focal length बहुत ज़्यादा लंबा हो गया होगा, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो फोकल लेंथ बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है। दूसरा, the eye ball has become too small, या फिर आई बॉल बहुत ज़्यादा क्या हो चुका है, छोटा हो चुका है, ठीक है। सो इसे हम कैसे ठीक करते हैं, इसे हम कॉन्वेक्स से ठीक करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था। कॉन्केव के लिए आप याद रखो CM मतलब myopia कॉन्केव, तो hypermetropia का कॉन्वेक्स लेंस याद रह जाएगा। और ये आपको एग्जांपल देकर बताया गया कैसे हम कॉन्वेक्स का यूज़ करके, कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करके इसे हम फिर से ठीक कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट और आज का लास्ट टॉपिक हम देख लेते हैं presbyopia. देखो presbyopia जो है ये असल में myopia और hypermetropia दोनों का ही एक कॉम्बिनेशन होता है। होता क्या है, the power of accommodation of eye usually decreases with ageing. Ageing जैसे ही होते रहता है, power of accommodation of eye क्या होता है, धीरे धीरे कमने लगता है, ठीक है। For most people the near point gradually recedes away, मतलब ज़्यादातर लोगों के लिए क्या होता है, जो निकट बिंदु जो है वो बहुत ज़्यादा दूर हट जाता है। So they find it very difficult to see nearby objects comfortably. तो वो जो है चीज़ों को, आसपास की चीज़ों को, नज़दीक की चीज़ों को नहीं देख पाते हैं। And distinctly without corrective lenses, बिना लेंस ग्लास का वो यूज़ नहीं कर पाते हैं, वो देख नहीं पाते हैं। So this defect is called presbyopia. इस डिफेक्ट को हम क्या कहते हैं, presbyopia कहते हैं। It arises due to gradual, क्यों होता है ये आपका क्वेश्चन बन सकता है, तो इसलिए होता है, यहाँ पर दो रीजन दिया गया है। पहला सिलियरी मसल्स का कमजोर हो जाना, ठीक है, और दूसरा जो फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ आई लेंस होता है उसका भी कम जाना, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, आई लेंस फ्लेक्सिबल होता है बट यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। ओके, now आप एक चीज़ देख सकते हो यहाँ पर, अगर मैं आपको एक एग्जांपल देकर बता रहा हूँ, जैसे मान लो आप अगर कहीं भी धूप से अगर अंदर आते हो तो आप थोड़े देर के अंदर में रिकवर कर जाते हो, आपको चीज़ें साफ साफ दिखने लगती है। मगर वहीं पर कोई अगर बूढ़ा आदमी हो, वो जब धूप से आएगा तो उसे और ज़्यादा समय लगता है। तो वो किस लिए होता है, क्योंकि उनका जो आई है, आई लेंस है, वो फ्लेक्सिबिलिटी उनका खत्म हो चुका है, कम हो चुका है, ठीक है। Sometimes a person may suffer from myopia and hypermetropia. कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो myopia hypermetropia दोनों से ही गुजर सकता है। तो ऐसे लोगों को हम कैसे ठीक करते हैं, ऐसे लोगों को हम बाईफोकल लेंस लगाकर ठीक करते हैं। बाईफोकल लेंस वो होता है जहाँ पर कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों का मिक्सचर होते हैं। ऐसे जो प्रॉब्लम होते हैं उसे हम बाईफोकल लेंस ठीक करते हैं। और इसमें कैसे बाईफोकल लेंस काम करते हैं, तो मैकेनिज्म क्या है वो देख लीजिए यहाँ पर। The upper portion consist of concave, उसका जो ऊपर का जो पोर्शन होता है वहाँ पर कॉन्केव होता है और जो नीचे का जो है वहाँ पर कॉन्वेक्स होता है। ये क्या करता है, अपर पोर्शन जो है कॉन्केव क्या करता है, ये डिस्टेंट विजन को, मतलब दूर के चीज़ों को देखने में हेल्प कर देता है, और कॉन्वेक्स जो है वो पास की चीज़ों को देखने में हेल्प कर देता है। आज के दिन में क्या हो रहा है, ये जो जितना भी प्रॉब्लम आ रहा है इसे हम सर्जरी के थ्रू भी ठीक कर रहे हैं, ठीक है। सो आजकल के लिए सर्जरी करके भी हम जो भी ये आँख का जो भी प्रॉब्लम हो रहा है इसे हम ठीक कर पा रहे हैं। यहाँ पर हम कॉन्टेक्ट लेंस का बात करते हैं, कॉन्टेक्ट लेंस यूज़ करते हैं और वो ठीक हो जाता है। चलिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। आप सारा मत करो, ठीक है, मेरे लिए आप जस्ट मुझे इस दोनों का, ठीक है, शॉर्ट आंसर जो है वो दे दो, ठीक है। डेफिनेशन में नहीं बोल रहा हूँ। What is the far point, far point क्या और नियर पॉइंट क्या है, नीचे फटाक से लिख देना, ठीक है। नेक्स्ट क्लास जो होगा उसमें मैं आपका नाम जरूर लूंगा, ठीक है। चलिए thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंड नीचे कमेंट कर जरूर करना, लाइक शेयर सब्सक्राइब, पहला बार आया तो सब्सक्राइब कर लो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
सब्सक्राइब करें GYAN WISDOM चैनल को और बेल आइकन क्लिक करें लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।